डील कर सकती हैं। आप बने रहिए हमारे साथ, फौरन हाजिर होते हैं। पर्सनल पावर को बढ़ाने के लिए बेहद जरूरी है पॉजिटिव एटीट्यूड। जब हम कहते हैं कि we can and we will, तो हमें जिंदगी में सफलता मिलती है। अ, महेश जी, हमारे साथ ब्रेक से पहले एक कॉलर थी प्रज्ञा, जिन्होंने सवाल पूछा था कि उन्हें अपने पति का पास जो है काफी परेशान कर रहा है, वो क्या करें?
प्रज्ञा, अगर मैं ये कहूँ कि मैं समझ सकता हूँ आप कैसा फील कर रहे हो तो शायद मेरा झूठ होगा, बिकॉज मैं नहीं समझ सकता वो कैसा फील कर रही हैं। हम्म। लेकिन एक चीज़ मैं आपको जरूर बता सकता हूँ कि आपको अपने हस्बैंड को फॉरगिव करना ही होगा, बिकॉज अगर आप उनको फॉरगिव नहीं करते तो ये किसी और के लिए कोई नुकसानदेह नहीं होगा, सबसे ज़्यादा नुकसान ये आपको दे रहा है।
हम्म, हम्म।
और आपका ठीक रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लंबी लाइफ पड़ी है, बच्चे हैं आपके, तो अपने लिए आपको उनको फॉरगिव करना होगा, क्योंकि ये जो बोझ आप कंधे पे लेके चल रहे हो उसको लेके ज़्यादा दिन तक नहीं चल पाओगे।
जी।
और अगर आपके हस्बैंड ये बोल रहे हैं और आपको सपोर्ट भी कर रहे हैं तो थैंक गॉड, आप गॉड को थैंक कीजिए कि एक राइट टाइम है, किसी से भी गलती हो सकती है और आज गलती होने के बाद वो दोबारा आपके पास आए हैं और आपसे बातचीत कर रहे हैं। तो what I suggest is just forgive. और फॉरगिव के लिए कुछ चीजें हैं जो मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं कि आप अपने आप को ये सोचने की कोशिश करें कि अ, अगर अ, मेरे हस्बैंड मेरे पास आ रहे हैं तो एक लॉयल्टी की निशानी है, गलती हो गई नो प्रॉब्स, अपनी तरफ से आप अपने आप को क्लियर कर दें।
जी। बिल्कुल।
And that is one of the best thing you can do for your life and for your kids.
बिल्कुल, यहाँ पर आपको जो पास्ट है अपने पति का उसको भुलाना ही होगा। और जैसा कि कहा भी जाता है कि जो गलती करता है उससे बड़ा गुनहगार वो होता है जो माफ नहीं करता है, इसलिए आपको माफी देनी होगी अपने हस्बैंड को। और देखिए फिर रिलेशनशिप कितनी अच्छी हो जाती है, आप दोनों में खुशी रहेगी, प्यार रहेगा और आपकी लाइफ बहुत स्मूथ चलेगी। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कैसे पर्सनल पावर को बढ़ाएं। महेश जी, पर्सनल पावर को बढ़ाने के लिए, अ, कई एक्सपर्ट्स ये भी कहते हैं कि पहले आपको पॉजिटिव एटीट्यूड अपनाना होगा, तो क्या हम इसे मान लें कि ये पहली सीढ़ी है पर्सनल पावर को बढ़ाने के लिए?
देखिए, यहाँ पर एक और ऑप्शन मैं इसमें जोड़ना चाहूंगा कि पॉजिटिविटी को बढ़ाना होगा से पहले हमें अपनी नेगेटिविटी को खत्म करना होगा।
बिल्कुल जोड़िए। बिल्कुल।
रीजन बिहाइंड होता क्या है कि हम ऐसे एनवायरनमेंट में रह रहे हैं जहां चारों तरफ से नेगेटिविटी के बौछार है। आप घर में होते हो तो नेगेटिव, टेलीविजन तो नेगेटिव, रेडियो तो नेगेटिव और ऑफिस में तो नेगेटिव, इतने नेगेटिव आपके पास आ रहे हैं और बीच में जब आप पॉजिटिव बोलते हो तो आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है वो उसको एक्सेप्ट नहीं करता कि पॉजिटिव हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले you must know how to clear that negative so that positive can enter into you. That's why इतनी सारी पॉजिटिव सेमिनार्स होती हैं, इतनी बुक्स होती हैं, वो इतना ज्यादा काम नहीं कर पाती क्योंकि नेगेटिव के ऊपर यानी कि लोहे पे जंग लगा हुआ है और आप उसके ऊपर पेंट करना चाहते हो तो आपको पहले उस जंग को हटाना होगा, तभी वो पेंट सस्टेन करेगा।
हम्म। बिल्कुल। जी।
सो, जो नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं आपके, just release those negative thought first and फिर देखिए पॉजिटिव कैसे काम करता है।
बहुत अच्छी बात आपने बताई यहाँ पर महेश जी ने कि आप पॉजिटिव हो ये अच्छी बात है, आप ऑप्टिमिस्टिक रहें ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन सबसे ज़रूरी ये है कि पहले आप नेगेटिविटी को दूर कीजिए और जैसे ही आप नेगेटिविटी को ओवरकम कर लेते हैं उसके बाद आप अपने आप पॉजिटिव हो जाते हैं। हमारे साथ हरिहर जुड़ रहे हैं पटना से, बताइए।
हाँ हेलो।
जी पूछिए, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं।
हाँ मेरा ये है कि मैं बैंक का एक उच्च अधिकारी हूँ और कस्टमर विभिन्न तरह के कस्टमर हमारे पास आते हैं।
हम्म हम्म। जी।
वो विभिन्न तरह से बातें करते हैं और उसके कारण ऐसा होता है कभी कभी कि मैं कॉन्फिडेंस अपना लूज कर जाता हूँ उनके बातों पर ध्यान देने के बाद।
हम्म।
तो ऐसा कौन सा प्रोसेस हम अपनाएँ अपने क्रियाकलाप में कि ताकि मैं अपना उनको सही उत्तर भी दे पाऊँ और अपना कॉन्फिडेंस जो है, जो मेरा जो inner power है, वो बढ़ सके।
हम्म हम्म। जी। तो महेश जी क्या कहना चाहेंगे, कैसे अपनी पावर बढ़ाएँ?
क्या शुभ नाम बताया था?
इन्होंने अपना नाम हरिहर बताया था।
हरिहर जी देखिए, यहाँ पर मैं आपको एक बहुत अच्छा एक उदाहरण देना चाहूँगा कि हम लोग जब अपने ऊपर बहुत ज्यादा केंद्रित हो जाते हैं, सेल्फ सेंटर्ड हो जाते हैं, तो हमें ये दिक्कत आती है जो आपको आ रही है और बहुत से लोगों के साथ ये आती भी होगी जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं।
जी।
वहाँ पर सजेशन ये है कि आपको अपने ऊपर केंद्रित नहीं होना, आप जो कर रहे हो उसको और बेहतर करते रहिए और ये समझिए कि लोग डिफरेंट तरीके से आते हैं, उनके डिफरेंट एटीट्यूड्स होते हैं, डिफरेंट बिहेवियर्स होते हैं। कोई भी आके आपसे कुछ भी बोल सकता है, ये उसकी प्रॉब्लम है, आपकी नहीं है। आप ये सोच के मत घबराएँ कि मैंने किसी को जवाब दिया और उसको जवाब satisfactory नहीं मिला, क्योंकि आपका जवाब आप, आपका कॉन्शियस मानना चाहिए कि ठीक है, वहाँ पर जो जवाब दिया जा रहा है वो, वो रिसेप्शन उसका है, आपका नहीं।
जी।
सो ये मत कभी सोचिए कि मेरी बात से उसको कैसा लगा होगा। अगर आपने ठीक जवाब दिया अपने हिसाब से और उसने अगर उसको रिसेप्शन ठीक नहीं लिया, this is not your fault, their fault.
जी।
अगर आप ये समझते हैं तब आप कभी भी ऐसी फीलिंग गिल्ट दिल में नहीं लाएँगे कि मैं, मेरा कॉन्फिडेंस लूज हो रहा है। आप कस्टमर को समझें और अगर आपसे वो कुछ उल्टा सीधा बोलता है या बात करता है तो आप इसको समझें कि हर एक आदमी का राइट होता है बोलना और वो अपनी समझ से ठीक बोल रहा है, कैरी ऑन।
हम्म बिल्कुल।
इस तरीके से आगे बढ़ सकते।
यानी कि यहाँ पर ये जानना जरूरी है कि जो आप बोल रहे हैं उस पर आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए, और अगर दूसरा सुनने वाला जो है वो उसे गलत ढंग से ले रहा है तो वो उसकी प्रॉब्लम है, वो आपकी प्रॉब्लम नहीं है। अ, महेश जी, हम यहाँ पर बात कर रहे थे कि कैसे अपनी पर्सनल पावर को बढ़ाएँ। कई बार आदमी रिस्पॉन्सिबिलिटी के चलते या फिर ऐसा भी होता है कि उसे लगता है कि वो कोई काम में जा रहा है, उसे सफलता मिलेगी नहीं मिलेगी, इसलिए वो इनिशिएटिव लेना ही पसंद नहीं करता। तो क्या अगर हम इस थॉट को निकालें, जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले आपने बात की कि नेगेटिविटी को दूर करें, तो ये भी एक तरह से नेगेटिव सोच ही है हमारी कि हम सोचते हैं कि हार हो जाएगी या फिर हमें एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ेगा, इसलिए हम कोई इनिशिएटिव लेना ही नहीं चाहते हैं या फिर हम बचना चाहते हैं जिम्मेदारियों से। तो क्या ये सही होगा?
देखिए, सबसे ज्यादा ग्रोथ के लिए हम लोग, हम सब लोग ग्रोथ के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं।
हम्म।
यहां पर ग्रोथ आपको तभी मिलेगी जब आप कुछ करोगे। होता क्या है कि हम बार-बार जब गलती करते हैं या हम कुछ करते हैं तो गलती हो जाती है, तो जब तीन चार बार वो गलती रिपीट होती है तो हमारा inner power कम हो जाता है और ये खास तरह की पर्सनैलिटीज में पाया जाता है ज्यादा।
जी।
लेकिन इस चीज को समझे, अगर आपने गलती नहीं की तो आपने कोई अच्छा काम नहीं किया, because गलती के थ्रू ही आगे बढ़ते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
जितने भी सक्सेसफुल लोग हुए हैं, जब आप उनके बारे में पढ़ते हैं, जानते हैं, तो आपको समझ में आता है कि वो पहले नॉर्मल इंसान थे, फिर उन्होंने गलती कर करके सीखा, और इसको बोलते हैं फेलिंग फॉरवर्ड।
हम्म, हम्म।
एक प्रिंसिपल है, गिरे तो आगे की तरफ गिरे। गलती की आपने, आप गिरे हैं आगे की तरफ, जब उठेंगे तो एक कदम आगे से उठेंगे।
पीछे से नहीं उठेंगे।
जी।
तो अगर इस एटीट्यूड के साथ आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे कि आपके दिल में एक जज्बा आएगा कि मुझे लगातार कुछ ना कुछ करते रहना है, गलत हो गया नो प्रॉब्लम, मैं ठीक कर लूंगा, फिर आगे बढ़ जाऊंगा।
जी।
तो इसको बोलेंगे फीलिंग फॉरवर्ड। तो आप इस प्रिंसिपल को लाइफ में अपनाएं, जो भी आपके सामने अपॉर्चुनिटी आती है जिसमें से आपको डर लग रहा है, कर दें उसको, बिकॉज डर, डर के आगे ही जीत है, जैसा कि आपने सुना।
जी। डर के आगे जीत है, बिल्कुल डर के आगे जीत है। और मैं आपको ये बात भी यहाँ पर बताना चाहूंगा कि गलती वो होती है अगर आप उस गलती को करते हैं, उससे कोई सबक नहीं लेते हैं और दोबारा आप वैसी मिस्टेक करते हैं, उसे हम गलती कहते हैं। जबकि अगर आप एक गलती से सबक ले लेते हैं तो वो एक्सपीरियंस होता है, वो आपके लिए अनुभव होता है। यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद भी हम जानेंगे कि कैसे हम अपनी पर्सनल पावर को बढ़ा सकते हैं, लाइफ में कैसे सक्सेस हासिल की जा सकती है, कैसे कॉन्फिडेंस आप हासिल कर सकते हैं पर्सनल पावर को बढ़ाकर।